Assalamualaikum and welcome back to my channel आज मैं बनाऊँगे चिकिन शाष्टिक स्टिक और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए यहाँ पे मैंने एक बॉल में एक पाउच चिकिन दिया है बॉल लेस चिकिन की मैंने और छोटी छोटी बोटिया कर ली थी और अब मैं इसमें डालूँगी एक टेबल स्पून लेसन अधरक का पेस्ट नमक जाएगा हस्पे जाएका हाफ टी स्पून जाएगी काली मिर्चो का पाउडर एक टेबल स्पून सोय सॉस और अब मैं इसमें डालूँगी अपना स्पेशल वाला मसाला जो कि मैं हमیशा बना के रखती हूँ और दो टी स्पून मैं इसमें डालूँगी और इसमें मैंने हल्दी, जीरा, धनिया और लार्ण में जो के पाउडर को अच्छे से मिक्स कर लिया था पीसके अब मेस में वो दो टी स्पून डालूंगी और उसके बाद मेस को अच्छे से मिक्स करके रख दूंगी मेरीनेट होने के लिए तक्री बना दे घंटे के लिए और अगर आप चाहें तो इसको ज़्यादा देर या ओवर नाइट भी मेरीनेट करके रख सकते है चिकिन मेरीनेट हो चुका है और अब मैं इन स्टिक्स पे लगा रही हूँ मैंने दो शिमला मिर्च और प्यास को लेकर पहले ही क्यूब्स में काट लिया था और अब इस स्टिक्स पे सबसे पहले मैं डालूँगी एक शिमला मिर्च उसके बाद एक प्यास और एक चिकन की बोटी और उसके बाद मैं ये तीन बार रिपीट कर दूँगी और जरूरी नहीं है कि आप भी बिल्कुल ऐसे ही बनाए जैसे कि मैं बनाती जा रही हूँ आप अपनी मर्जी से इसको आगे पीछे भी कर सकते हैं और कुछ में मैंने सिर्फ दो बोटियां ही डाली थी ये कम्प्लीली आप पर डिपेंड करता है कि आप कितनी बोटियां डाल कर बनाना चाहते हैं ये दो मैं आपके सामने बना रही हूँ और बागियों को मैं कैमरा आफ करके बना दूँगी यहां पर मैंने सारी स्टिक्स तैयार कर ली हैं और अब मैं बस इनको फ्राय करूँगी इदर मैं पैन में एक टेबल स्पून ओल डाल रही हूँ मैंने औरल कम ही रखा है अगर आप थोड़ा सा जादा करना चाहते हैं तो भले कर दे लेकिन इतना जादा नहीं करिएगा और अब मैं इसमें स्टिक्स रखतूंगी और इसको मैं बहुत ही कम फ्लेम पे पकारी हूँ जितनी हम दम पे रखते हैं उतनी पे क्योंकि इससे पहले जब मैंने मीडियम फ्लेम पे बनाये थी तो ये जल गए थे चिकिन की बोडियां वैसे भी छोटी छोटी हैं तो ये गलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगाती और इनकी साइट्स आप 2-3 मिनट बाद चेंज करते रहेगा ये इस टिक इतनी ज़्यादा गरम नहीं होती तो मैंने बस हाथ से ही चेंज कर ली थी साइट्स लेकिन आप एतियात के तोर पे चिम्टे से इसकी साइट्स चेंज कर लीजेगा और अब ये बस हो गई है तो मैंने को आप डिश आउट कर लूँगी अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर और सबस्क्राइब कर दे और अगर आप मेहनदी में इंटरस्टेड हैं तो मेरे दूसरे चैनल को भी सबस्क्राइब कर दे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा